हाई दियर गाइज वेलकम बैक अगें तुड़े आम गोंग टो शेर वित यू गाइज वाइलाइट माय है एट होम सो इफ यू गाइज वना नो दिन प्लीज कीप वाचिंग तो यहां पर मैं यूज कर रही हूं इस्टिक्स का हाइलाइटर और यहां पर आप देख सकते हैं मेरा शेड नमबर है टू और यह एक वाइबरेंट हाइलाइटर यहां पर सारे डीटेल्स दी गई है कि आप इसे कैसे यूज कर सकते हो और यहां पर आप देख सकते हैं एक इसमें टब है छोटा सा जिसमें हमारे सारे प्रोडक्ट्स दिये गया है सबस्पहला में मिलता है यह ब्लोंडर पाउडर इसमें पाउडर दिया गया है से के अंदर इस चोटी से क्यूट बडल में डेवलपर और यह प्लास्टिक बॉड़ल है यह पर मुझे चार्श आशे दिये गया है कंडिशनर के उसके बाद यहां पर यहां पर एक मैनुर एजिसे देखकर आप अप क्लब्स पहनने एक बहुत ही जाद इंपॉर्टेंट स्टेप है तो इस टब में मैं लेती हूं सबसे पहले यह ब्लॉंडर पाउडर मैं इस सारे पाउडर को स्टब में डाल दूंगी अब जब भी से मिक्शर को बनाए तो आप प्लीस फैन आफ कर लें क्योंकि यह बहुत ही जादा उड़ता है और इसके स्मेल बहुत ही जादा खराब है उसके बाद इस डेवलपर को मैं इसमें डाल दूंगी मैं पूरे डेवलपर इसमें डाल दे रही हूं तो इसको डालने के बाद भी नीड टू मिक्स इट वेरी वेल इसमें जरह से भी लंज नहीं होने तो यह हो गया मिक्स यहाँ पर मैंने से चीदे मिक्स कर लिया है इसमें जरह सभी लंज नहीं है यहाँ पर मैंने बालों को दो सेक्षिन में डिवाइट कर लिया है और सबसे पहले मैं अपने लेफ्ट साइड बालों को टैंगल फ्री करके उसके बाद गलवस पाहन रही और अपने left side वाले बालों को highlight करूंगी तो यहां पर से मैं एक छोटा सा section लूँगी अपने बालों का आप ध्यान रगे कि आप बहुत ज्यादा section ना ले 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 बस एक छोटा सा section लेना है उसके बाद यही सेम brush से मैं इसे अपने hairs पे highlight वाओ apply करूंगी उसके बाद मैं अपने fingers की help से इसे अच्छी तरीकी से अपने पूरे बालों पे spread कर लूँगी ताकि यह evenly सारे बालों पे लग जाए कहीं कम और कहीं ज्यादा ना हो उसके बाद फिर से मैं एक section ले रही हूँ अपने hair का और same thing मैं कर रही हूँ यहाँ पर मैंने फिर से उस cream को highlighter को आप जो बोलना पसंद कर वो से लगाया है और उसके बाद अपने हाथों से spread कर लूँगी यहाँ पर मैंने लिए एक और section अपने crown एरिया से और इसे दो section में divide कर लिया है यहाँ पर आप देख सकते हैं उसके बाद फिर से हम highlight करेंगे इसे अब फिर से मैं अपने left side वाले बालों में से section लूँगी एक छोटा साब ध्यान रहे कि आप बहुत ज़्यादा section ना ले ले बालों का नहीं तो बहुत ज़्यादा अजीव होगा लगेगा highlight होने के बाद उसके बाद थोड़ा सा gap करके फिर से मैं एक section ले रही हूं इसी त स्मॉल स्मॉल section लिया है मैंने इस अप्लाइ करने के बाद मैंने 40 मिनट्स के लिए छोड़ दिया था उसके बाद कंडिशनर मैंने सिर्फ यूज किया था मैंने शैंपू यूज नहीं किया था और यहां पर आप रिजल्ट देख सकते हैं तो आई होप मेरे वीडियो आपक है